The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों। आज बात करेंगे इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स के बारे में। जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा मतलब यूज़ किए हुए हैं कोविड के टाइम पे, बहुत ज़्यादा लोगों ने, है ना, स्प्रे हो गया, इनहेलेशन हो गया, नेबुलाइजेशन हो गया, ये सब स्टेरॉइड स्प्रेज और inhaler से नेबुलाइजेशन ब्यूटीकॉट से लिया होगा, डुओलिन से भी लिया होगा, है ना। तो ब्यूटीकॉट जो है वो एक्चुअली में स्टेरॉइड है। तो कॉर्टिकोस्टेरॉइड एक तरीके का स्टेरॉइड है। अब इसका इफेक्ट शरीर पे क्या पड़ता है और pregnancy पे क्या पड़ता है, आज थोड़ा सा हम आपके इसके बारे में टच करेंगे। तो इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड आईसीएस मतलब ये बेसिकली ब्रोंग सांस की नलियों को सिकुड़ने से, यानी कि अस्थमा जैसा इफेक्ट आने से रोकने के लिए कोशिश की जाती है। वहां पर इन्फ्लामेशन को कम करने की कोशिश की जाती है, एक तरीके से स्पाज्म और इन्फ्लामेशन, यानी वहां अगर बहुत ज्यादा सूजन आ रही है उसको कम करने की कोशिश की जाती है। और एलर्जिक या अस्थमैटिक कंडीशंस में ज़्यादा प्रेफर किया जाता है, इन्फेक्शन वाली कंडीशंस में इसको अवॉइड करना चाहिए, या वायरल इन्फेक्शंस में इसको यूज़ किया जाता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन में कतई इसको यूज़ नहीं करना चाहिए, मोटी मोटी बात। पर ये बेसिक चीज़ समझ लेते हैं। अस्थमा सबसे कॉमन कारण है और इसको आप inhaler से लेते हैं, पंप से लेते हैं, नेबुलाइजर से लेते हैं। इसके जो हैं, अगर हम इसे कंपेयर करें गोली, स्टेरॉइड की गोली से, तो इसके कई गुना कम साइड इफेक्ट है। स्टेरॉइड की गोली के बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट्स है, because steroid की गोली जो है आपके शरीर में जाती है, पेट से खून में जाती है, पूरे शरीर में फैलती है और तब जाके अपने फेफड़ों में जाके इफेक्ट करेगी, या जहां भी उसका इफेक्ट आप चाह रहे हैं वहां करेगी। जबकि ये वाले इनहेलेशनल सांस के थ्रू जो स्टेरॉइड दिया गया है वो डायरेक्टली आपके लंग्स के अंदर जाएगी, पूरी बॉडी के थ्रू ट्रैवल नहीं करेगी, तो साइड इफेक्ट्स कंपेरेटिवली कम होते हैं, राइट। तो इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड जो हैं वो अगर लंग्स के सांस की नलियों में स्वेलिंग आ रही है या म्यूकस प्रोडक्शन वहां ज्यादा हो रहा है एलर्जी से या इन्फ्लामेशन से, इन्फेक्शन, उसको कम करने में हेल्प करती है। और इमीडिएट सिम्टम्स को स्टॉप करने के लिए ये इफेक्टिव नहीं होते, याद रखिए। अगर अस्थमा का अटैक है और ब्रोंकोस्पाज्म हो रहा है तो ब्रोंकोडायलेटर दूसरी दवाइयां आती हैं। ब्रोंकोडायलेटर दवाई जो होती है वो सांस की नली खोलने के लिए, ये होती है आगे इन्फ्लामेशन और ना आए वापस से ये ना दिक्कत आए उस चीजों के लिए। तो इमीडिएट इफेक्ट के लिए ये नहीं दिया जाता है, it is not effective for stopping immediate symptom. कुछ एग्जाम्पल इसके दिखा रहे हैं आपको, ये है ब्यूडेसोनाइड, बेक्लोमिथासोन और फ्लूटिकासोन, मोमेटासोन, ट्राइएमसिनोलोन, ये सारे जो हैं इनहेलेशनल स्टेरॉइड्स हैं। अब pregnancy का इससे क्या लेना देना, because pregnancy में हम कुछ ज़्यादा दवाई नहीं देते हैं कि बॉडी में साइड इफेक्ट्स हो जाएंगे और बच्चे को साइड इफेक्ट्स हो जाएंगे, और स्टेरॉइड का सबसे बड़ा साइड इफेक्ट है शुगर लेवल बढ़ जाता है। सो pregnancy वाले लोगों को मुंह से स्टीरॉयड देने की जगह इनहेलेशनल स्टीरॉयड देना ज़्यादा सेफ होगा। तो इस केस में अगर प्रेग्नेंट लोगों को अस्थमा है, है ना, अस्थमा वाला पेशेंट है, कोई एलर्जिक रिएक्शंस हैं, उनको सांस फूल रहा है, सांस दिक्कत आ रही है और इस एलर्जिक अस्थमा की वजह से ब्रोंकोस्पाज्म या हो रही है, तो उस केस में क्या स्टीरॉयड इनहेलेशनल दिया जा सकता है? इस केस में अपने आप लेने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें, क्या आपकी pregnancy नॉर्मल है, क्या आपका शुगर लेवल नॉर्मल है, क्योंकि उतना नहीं बढ़ेगा sugar level, zero side effects नहीं है, थोड़े कम साइड इफेक्ट्स है। सो बेनिफिट और रिस्क दोनों को देखना जरूरी है कि डॉक्टर से बात करना होगा। अगर हम नहीं ट्रीट करें और सा-, सांस में दिक्कत आ रही है तो भी रिस्क है, और ट्रीट करें और उसके वजह से शुगर बढ़ रहा है या इन्फ्लामेशन या इन्फेक्शन का रिस्क बढ़ रहा है, दूसरे साइड इफेक्ट्स बढ़ रहे हैं तो भी रिस्क है। तो क्या बेटर है, किस डोज में लेना चाहिए, कहाँ लेना चाहिए, कब लेना नहीं चाहिए, so that is important. So actually में अगर आपका asthma patient है जो प्रेग्नेंट है तो उस केस में ICS inhalational corticosteroid is the treatment, preferred treatment rather than गोली। याद रखें, because गोली एब्जॉर्ब पूरे बता रखे आपको है कि नहीं। सो, अब इसमें ये बोलना कि सांस की नली से ली गई दवा स्टीरॉयड क्या आपके बच्चे तक पहुंचती है कि नहीं, ये नहीं बोल सकते इसका कितना पहुंचती है, बट बहुत कम मात्रा में होगा अगर होगा भी तो। और क्या इस तरीके से लिए गए steroid pregnancy के दौरान मिसकैरेज कर सकते हैं, तो इसका कोई खास डेटा नहीं है, बट फिर भी मान के चलना चाहिए कि यस स्लाइटली इंक्रीज करता है चांसेस ऑफ मिसकैरेज, पर इसीलिए जरूरत हो तभी देते, जबरदस्ती नहीं देते। ऑलराइट, सो बट ये चांस डिपेंड करेगा कौन कौन सी दवा है, इतने सारे स्टेरॉइड्स हैं उसमें से किस स्टेरॉइड पे कितना डेटा है, सो डॉक्टर से बात करें बगैर खुद से नहीं लेना। कैन pregnancy के दौरान लेने से क्या आपके बच्चे के ऊपर कोई बर्थ डिफेक्ट आने के चांसेस होंगे क्या? ऐसा देखो, एवरी pregnancy को अपने आप से तीन से पाँच परसेंट चांस होता है कि बर्थ डिफेक्ट हो सकता है सारी pregnancy में। देखो ये होता है बैकग्राउंड रिस्क, ठीक है। अब अगर किसी ऐसे बैकग्राउंड रिस्क के ऊपर ऐड कर दिया जाए हाई डोज इनहेलेशनल स्टीरॉइड, तब ऐसी कोई है ना कि भाई डोज बढ़ गया है तो इसके ऊपर कोई स्टडी नहीं है जो बताए कि भाई कोई बर्थ डिफेक्ट बढ़ता है कि नहीं, बट ऐसे ओवरऑल कोई ऐसा इंक्रीज्ड रिस्क जो थोड़ी बहुत ही स्टडी उसमें नहीं देखा गया बर्थ डिफेक्ट का। सो, कोई pregnancy कॉम्प्लिकेशन आ सकता है क्या? यस, अगर आप pregnancy के दौरान इसे लेते हैं, एक तरफ अनट्रीटेड अस्थमा, उसके वजह से भी pregnancy में कॉम्प्लिकेशन नहीं लिया तो भी कॉम्प्लिकेशन है, लो बर्थ वेट, बच्चे को ऑक्सीजन बढ़ते को बच्चे को सही से नहीं पहुंचेगा, आपको खुद को ऑक्सीजन ना पहुंचे। उल्टा अगर आपके स्टीरॉयड ज़्यादा लेते हैं तब भी आपके साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, शुगर लेवल बढ़ सकता है, इन्फेक्शन के चांसेस बढ़ सकते हैं। So yes, they can cause, can and will में फ़र्क होता है, होगा ही ज़रूरी नहीं है, बट या उसमें पोटेंशियल है अगर सही गाइडेंस में नहीं लिया गया तो। ब्रेस्ट फीडिंग करते हुए आप ले सकते हैं क्या, इसके ऊपर भी कोई खास स्टडी नहीं है, लेकिन जो अमाउंट ऑफ दवा अगर इनहेलेशनल से आप लेते हैं अस्थमा वाले पेशेंट जो है वो बच्चे तक पहुंचने वाला वो बहुत ही कम होगा, जो बच्चे को कोई मेजर प्रॉब्लम नहीं करा पाएगा, लेकिन फिर भी आपने अपने बच्चे डॉक्टर से बात करनी चाहिए। अच्छा, क्या इनहेलेशनल स्टेरॉइड लेने से मर्दों की फर्टिलिटी में कोई इशू आता है? ऐसा कोई खास इफेक्ट नहीं है। There is no such evidence कि आपका स्पर्म काउंट कम होता है या कोई pregnancy करने में आपकी क्षमता कम होती है। तो ये बातचीत आपकी इनहेलेशनल स्टेरॉइड की, pregnancy और इसके रिलेटेड। और overall inhalational steroids are much more safer than steroids, खासकर एलर्जी या अस्थमा के पेशेंट्स के लिए। वायरल इन्फेक्शंस अगर ज़्यादा इन्फ्लामेटरी हो रही है तब भी इसे यूज़ किया जा सकता है एक स्टेज के बाद, और अपने डॉक्टर की निगरानी के अंदर। बैक्टीरियल इन्फेक्शंस में कतई इसको यूज़ कभी नहीं करना चाहिए, इन्फेक्शन बढ़ जाएगा। Okay, thank you so much, please share this video and I will see you next time. Bye bye.